Hello dear student, welcome to your channel SWAMI VIVEKANANDA TECHNO TUTORIAL and myself Dr. Rahul Kumar. So बच्चों, हम लोग लास्ट क्लास में हम लोगों ने देखा units and measurement का पहला जो लेक्चर मैंने दिया, उसमें सिस्टम्स ऑफ units के बारे में जो है कि मैंने तुम लोग को डिटेल डिस्कशन कर दिया। units ऑफ units क्या होती है, different different systems of unit क्या होती है, तो मैंने वो सब जो है जो कि क्लियर तुम लोग को बता दिया हूँ। सो लास्ट लेक्चर को यदि नहीं देखे हो तो उसको लास्ट लेक्चर को देखो, क्योंकि units का बेसिक जानकारी physics में बहुत ही ज़रूरी है। सो उस लेक्चर के लिए जो है कि लास्ट जो है कि मेरे उसको स-, पहला तो यदि सब्सक्राइब नहीं किए हो, यदि न्यू देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और सारे लास्ट वीडियो को वन बाय वन करके देखो। तो बच्चों अभी जो हम लोग पढ़ने वाले हैं वो लेक्चर नंबर टू है और चैप्टर नंबर टू का lecture number two units and measurement का, जिसमें हम लोग dimensional analysis का बात करेंगे। तो देखना बच्चों, हम लोगों ने फंडामेंटल units का बात किए थे लास्ट लेक्चर में कि फंडामेंटल units हम लोग का तीन होती है, मास, लेंथ एंड टाइम के लिए, है ना, mass, length and time. Okay, so mass के लिए units हम लोग क्या किए थे, लेंथ के लिए क्या किए थे, टाइम के लिए क्या किए थे। तो मास, लेंथ, टाइम को अब जो हम लोग डायमेंशन में कुछ अलग तरीके से रिप्रेजेंट करेंगे। मास के लिए हम लोग देखो बच्चों अब आते हैं टॉपिक पे। तो मास के लिए हम लोग देखो मैं क्या इस टाइप से जो ब्रैकेट में हम लोग नोट करेंगे, मास, लेंथ के लिए एल और टाइम के लिए टी, ठीक है। अब मैं छोटा-छोटा कुछ अभी एग्जांपल लिया हूँ तुम लोग के सामने में देख रहे हो, और इसको मैं तुम लोग को बता रहा हूँ कि इसको कैसे रिप्रेजेंट करते हैं dimensional formula में, है ना। तो एरिया हम लोग का फॉर्मूला क्या जानते हैं कि लेंथ इंटू ब्रेथ होती है, और लेंथ हो या ब्रेथ हो वो तो हमेशा क्या होता है, लेंथ ही है। मीटर एल का बात करते हैं तो लेंथ के लिए एल होता है, तो यहाँ पर हम लोगों का एल इंटू एल तो हो जाएगा क्या, एल स्क्वायर। तो इसको डायमेंशन फॉर्मूला हम लोग ऐसे लिखते हैं, यहाँ पर एम तो कुछ नहीं है तो एम का पावर जीरो लिखेंगे, और एल का पावर क्या है, स्क्वायर में है तो स्क्वायर लिखेंगे। टाइम कुछ है क्या, टाइम भी कुछ नहीं है, तो यदि dimensional formula हम लोग लिखेंगे तो यहाँ पर ये इस टाइप से नोट करेंगे कि यहाँ पर एम कुछ नहीं है, टी भी कुछ नहीं है, एल स्क्वायर है, तो ये एरिया का हो गया सिंपल एल स्क्वायर बोल सकते हैं, या एम नॉट एल स्क्वायर और टी नॉट। और ऐसा यूनिट तो तुम लोगों को सबको पता ही है कि मीटर स्क्वायर होता है, ठीक है। वॉल्यूम के लिए बात करते हैं तो वॉल्यूम के लिए फॉर्मूला क्या होती है, वो L in B into H, सबको पता है, length height, length breadth height. तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, L into L into L, so L cube, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, एम तो यहाँ भी जीरो रहेगी, एल क्यूब हो जाएगा और तुम्हारा टी नॉट, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, मीटर क्यूब। देखो छोटा सा शुरुआत कर रहा हूँ अभी एकदम बेसिक से। डेंसिटी सबको पता है, डेंसिटी इज इक्वल टू क्या होती है, मास बाय वॉल्यूम होता है ना, मास बाय वॉल्यूम, ठीक है। तो मास के लिए तो देखो हम लोग को पता ही है कि एम होता है, और वॉल्यूम के लिए क्या अभी निकाले हैं, देखो एल क्यूब निकाले हैं, लिखा है ना एल क्यूब। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, मास तो पता चल गया कि मास का वन है, है ना, और एल के लिए ये देखो यहाँ पर नीचे में तो ऊपर जाएगी तो क्या हो जाएगी, माइनस थ्री हो जाएगा। टाइम कुछ है क्या, टाइम कुछ भी नहीं है। तो देखो हम लोग का क्या हो गया, डेंसिटी का ये हो गया dimensional formula. और डेंसिटी के लिए क्या था, मास का क्या होता है केजी बताएँ, और वॉल्यूम के लिए क्या होता है मीटर क्यूब, तो केजी पर मीटर क्यूब, यूनिट भी पता चल गया है ना। स्पीड और वेलोसिटी, स्पीड हो या वेलोसिटी हो, और हम लोग तो डिस्टेंस बाय टाइम होता है या डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम होता है। तो यहाँ पर हम लोग सिंपल बात कर सकते हैं कि क्या, डिस्टेंस बाय टाइम, और डिस्टेंस का क्या है, एल होती है, और टाइम का क्या होता है, टी होता है, है ना। तो क्या हो जाएगा, एल टी माइनस वन। तो उसको dimensional formula में हम लोग ये ब्रैकेट में क्या लिखेंगे, एम का पावर जीरो हो जाएगा, है ना, एल हो जाएगी और टी माइनस वन हो जाएगा, ठीक है। तो इसका यूनिट पता ही है, डिस्टेंस के लिए क्या लेते हैं, मीटर लेते हैं, और टाइम के लिए क्या लेते हैं, सेकंड लेते हैं, तो मीटर पर सेकंड हो गया। एक्सेलरेशन क्या होता है बच्चों, acceleration, acceleration rate of change of velocity क्या होती है, rate of change of velocity with respect to time. तो मतलब यहाँ पर क्या है, एक्सेलरेशन का मतलब क्या लिख सकते हैं, वेलोसिटी बाय टाइम, है ना। तो वेलोसिटी बाय टाइम का यदि बात करेंगे तो वेलोसिटी का देखो तो क्या, वेलोसिटी का हम लोगों ने निकाला ना, क्या निकाला, एल टी माइनस वन, क्या निकाले हैं, एल टी माइनस वन और टाइम, फिर टाइम, तो ये टाइम ऊपर जाएगा तो माइनस वन और फिर जाएगा माइनस वन, तो क्या जाएगा एल टी माइनस टू। तो इसको ऐसे लिख दो डायरेक्ट, एम जीरो एम कुछ नहीं है, एल तो एल ही रहेगा, टी उधर चल जाएगा तो टी माइनस टू, ठीक है। और एक्सेलरेशन का पता ही है कि ये वेलोसिटी का क्या निकाले, मीटर पर सेकेंड, और टाइम का फिर सेकेंड, तो क्या हो जाएगा मीटर पर सेकेंड का स्क्वायर। देखो एकदम आराम से, एकदम मतलब टेंशन ही नहीं है, एकदम आराम से समझ में आएगा। मोमेंटम, सो मोमेंटम का क्या होता है फॉर्मूला, मास इनटू वेलोसिटी होता है। तो मास के लिए हमको पता ही है कि क्या है, एम है, है ना, एम है, और वेलोसिटी का क्या निकाल दिए, देखो तो वेलोसिटी का क्या निकाले हैं, ये देखो एम, देखो ना एल टी माइनस वन, तो ये तो डायरेक्ट ही निकाल दो इसको, M L T minus one, तो ये किसका हो गया, मोमेंटम का देख रहे हैं मास। देखो फॉर्मूला खाली पता होना चाहिए, यदि तुमको कोई भी फॉर्मूला पता है, रिलेशन पता है, तो तुम आसानी से निकाल सकते हो सारे dimensional formula. तो देखो M L T minus one, तो मोमेंटम का मास हो गया, मास का केजी होता है, वेलोसिटी, वेलोसिटी का मीटर पर सेकेंड, तो इसका यूनिट भी मैं लिख दे रहा हूँ, क्या हो जाएगा, केजी मीटर पर सेकेंड, है ना। तो देखो dimensional formula में साथ साथ यूनिट भी सीखते जाओ, क्योंकि अभी बेसिक शुरू हो रहा है, अभी यदि सीख गए ना तो उसके बाद तो इलेवंथ क्लास बिजी लगेगा। तो फोर्स क्या होता है, फोर्स को पढ़ा था ना, मास इंटू एक्सेलरेशन, याद करो फोर्स इज इक्वल टू क्या पढ़ा था, मास इंटू एक्सेलरेशन। अब मास हम लोग को पता है एम ही है, एक्सेलरेशन देखो निकाल चुके हैं, देखो तो क्या निकाले हैं, L T minus two, so L T minus two, कोई कंफ्यूजन नहीं रहना चाहिए। देखो ना एक्सेलरेशन का हम लोग देखो इसीलिए स्टेप पे बता रहा हूँ। देखो एक्सेलरेशन का निकल गया एल टी माइनस टू, है ना, तो हम फोर्स इज इक्वल टू क्या होता है, M into A, M M हो गया, एक्सेलरेशन का एल टी माइनस टू हो गया, तो इसका यूनिट क्या हो जाएगा, देखो तो इसका तो ऐसे तो हम लोग जानते हैं कि न्यूटन होता है, फोर्स का यूनिट न्यूटन होता है, लेकिन यदि डिफाइन करेंगे तो क्या होगा, मास के लिए तो हम लोग को पता है क्या है, क्या होता है मास के लिए केजी, और इसके लिए क्या मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो न्यूटन तो हम लोग जानते हैं कि इसका यूनिट न्यूटन होता है, ठीक ना, और हम लोग न्यूटन को यदि डिफाइन करते हैं तो क्या हो जाता है, केजी मीटर पर सेकंड का स्क्वायर होगा। प्रेशर क्या होता है, प्रेशर, तो प्रेशर का फॉर्मूला पता होना चाहिए, क्या होता है, फोर्स बाय एरिया, है ना। अब फोर्स का देखो ऊपर में निकाल दिए हैं, अभी निकाले हैं फोर्स का ना, क्या निकाले हैं, M L T minus two, और नीचे में क्या है देखो तो एरिया, और एरिया का क्या निकाले हैं देखो तो एल स्क्वायर, एरिया का क्या निकाले हैं एल स्क्वायर। तो देखो एक एल एक एल कट जाएगा, है ना, तो क्या हो जाएगा एम ऊपर चल जाएगा minus one T minus two, है ना। अब प्रेशर का ऐसे यूनिट पता है तुम लोग को पास्कल होता है, क्या होता है पास्कल, और यदि इससे निकालोगे तो न्यूटन और एरिया का मीटर स्क्वायर, है ना, तो हो जाएगा क्या न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। तो देखो कुछ बेसिक तुम लोग अभी बताया, मैं फिर आगे बढ़ता हूँ, तब तक तुम लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर मैं नेक्स्ट कुछ बता रहा हूँ। तो प्रेशर का सब तो, तो बेसिक समझो एकदम, रिलेशन मास के लिए एम, लेंथ के लिए एल, टाइम के लिए टी, और कुछ बेसिक जो है फॉर्मूला आना चाहिए, उसका dimensional formula बहुत ईजी है, ये बहुत ईजी है तुम लोग को अभी जो इलेवेंथ क्लास में सबसे ईजी, सबसे ईजी टॉपिक तुम लोग को यही लगेगा, ठीक है। तो देखो इसका स्क्रीनशॉट लो। तो हम लोग न्यू कुछ दूसरा फिजिकल क्वांटिटी को देख लेते हैं। तो देखा हम लोग आसानी से कर रहे हैं, और देखो फॉर्मूला पता रहेगा तो हम लोग बना सकते हैं आराम से। तो वर्क के बारे में यदि तुम लोग को पता होगा तो वर्क का फॉर्मूला क्या होता है, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट होता है ना। सो फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट होता है, तो फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, तो फोर्स का हम लोगों ने देखो पढ़ा था ना, अभी क्या पढ़ा था, M L T minus two, है ना, force is equal to M A करके पढ़े थे, और डिस्टेंस का फिर क्या हो जाएगा एल हो जाएगा, तो ये मिला करके तुम लोगों का क्या बन जाएगा एम एल टू और टी माइनस टू, है ना। और वर्क का यूनिट ऐसे तुम लोग जानते हो कि जूल होती है, ठीक है। आगे बढ़ रहे हैं। पावर, पावर क्या होता है, पावर, तो पावर का फॉर्म देखो, ये सब सारा चीज़ बेसिक बेसिक है, मैं बता रहा हूँ। तो पावर का फॉर्मूला क्या होता है, work by power is equal to क्या होता है, वर्क बाई टाइम। तो छोटा छोटा चीज़ है। पावर is equal to क्या फॉर्मूला होता है, डब्ल्यू बाई टी, है ना। अब देखो हम लोग वर्क का निकाल चुके हैं, क्या देखो तो M L two T minus two, तो टाइम यहाँ पर खाली है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा M L two T minus two, work हम लोग निकाल चुके हैं ना। देखो वर्क के लिए एम एल टू और टी माइनस टू, है ना, और टी के लिए तो टी ही है, तो टी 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 ये तुम्हारे ऊपर चल जाएगा, ये टी क्या होगा ऊपर चल जाएगा, तो फॉर्मूला क्या बन जाएगा एम एल टू और ये टी, ये तो ऊपर चल गया तो माइनस थ्री, और पावर का ऐसा वाट होता है पता ही है, ठीक है। ग्रेविटेशनल कांस्टेंट नाइन्थ क्लास का बात कर रहा हूँ, पढ़ा होगा ना, मैंने बताया था ग्रेविटेशनल फोर्स क्या होता है, दो कोई मास पे लगता है F is equal G M one, तो M one M two by R square. देखो फॉर्मूला पता होना चाहिए, मैं बता रहा हूँ ना। और देखो ये सब सारा चीज़ जो देख रहे हैं ना, स्ट्रेस टॉर्क, डरने का बात नहीं है, क्योंकि ये सब चैप्टर ही पढ़ोगे तुम लोग इलेवन क्लास में। लेकिन अभी क्या है कि तुम लोग डायमेंशनल निकालने सिखा रहा हूँ, उसके बाद तो तुम लोग चैप्टर ही पढ़ोगे ये सब का। तो F is equal to formula क्या था, G M one M two, M one M two और डिवाइडेड बाई आर स्क्वायर, है ना। यहाँ से हम लोग का देखो ग्रेविटेशनल कांस्टेंट किसको बोलते हैं पता है, जी को बोलते हैं। क्या बोलते हैं, जी को। तो यहाँ से हम लोग जी निकाल लेते हैं ना भाई, क्या टेंशन है। तो जी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, तो यहाँ से जी निकालेंगे तो क्या एफ आर स्क्वायर, देखो ध्यान से एफ आर स्क्वायर और ये ना नीचे में एम वन और एम टू दोनों मास मास ही है, ठीक है। तो यहाँ से देखो जी का निकालते हैं, ठीक है, किस किसका निकाल रहे हैं, देखो जी का निकाल रहे हैं, ठीक है। तो देखो फोर्स, तो फोर्स के लिए देखो हम लोग क्या फॉर्मूला था, M L T minus two, M L T minus two, T minus two. R मतलब क्या है? डिस्टेंस है। आर मतलब क्या समझ दो? डिस्टेंस, बस खत्म। एल स्क्वायर हो गया ये भाई। और मास के लिए क्या होगा? दो मास है तो एम स्क्वायर हो गया, है ना। अब देखो ये मास ऊपर एक मास एक मास कट गया है ना, देखो कटेगा ना एक एक तो क्या बचेगा, ऊपर जाएगा तो ये माइनस वन हो जाएगा। देखो टी माइनस टू तो टी माइनस टू तो टी माइनस टू का ही रहेगा तुम्हारा। देखो एल स्क्वायर है तो एल स्क्वायर ही रहेगा, देखो कुछ गलती नहीं है। अच्छा सॉरी, यहाँ पर एल स्क्वायर, यहाँ पर एक एल है तो एल क्यूब हो जाएगा, एल क्यूब हो जाएगा, है ना। इसका यूनिट यदि देखेंगे तो यूनिट कैसे निकालोगे? देखो तो फोर्स का क्या होता है, न्यूटन होता है। डिस्टेंस का क्या होता है, मीटर, तो मीटर स्क्वायर हो गया। मास का केजी तो केजी नीचे है इसलिए पर केजी स्क्वायर। स्ट्रेस, स्ट्रेस का फॉर्मूला क्या होता है, फोर्स पर यूनिट एरिया। जो प्रेशर का मतलब ही स्ट्रेस होता है यहाँ पर भी, तो स्ट्रेस जो प्रेशर का यूनिट होगा वो सेम यूनिट होगा। तो स्ट्रेस के लिए क्या जानते हैं, फोर्स बाय एरिया, ठीक है, क्या जानते हैं, फोर्स बाय एरिया। तो फोर्स बाय एरिया, तो फोर्स का हम लोग फिर बात वही, क्या है फोर्स के लिए M L T minus two, और एरिया के लिए क्या होगा, एल स्क्वायर। सो ये एल एल कैंसिल हो जाएगा तो ये एम हो जाएगा, ये एल माइनस वन हो जाएगा और ये टी माइनस टू हो जाएगा। देखो तो स्ट्रेस का फोर, फोर्स पर यूनिट एरिया हो गया। तो देखो मैं कहने का मतलब ये है ना कि छोटा छोटा चीज़ ही है, यदि आराम से बनाओगे तो नॉर्मली सब फॉर्मूला आराम से निकलेगा। फोर्स का क्या पता है, न्यूटन होता है, एरिया का मीटर स्क्वायर होता है। तो देखो एक्चुअली क्या है ना कि सब छोटा छोटा चीज़ ही है। टॉर्क, टॉर्क का फॉर्मूला देखो मैं, मैं, वह, मैं कह रहा हूँ कि सब सारा तुम लोग को मिलेगा, हड़बड़ाना नहीं है, इसीलिए ये सब ये जो है तुमको याद हो जाएगा धीरे धीरे। तो टॉर्क क्या होता है कि फोर्स इनटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस, ये सब मैं पूरा डिटेल तुम लोग पढ़ोगे, अभी टेंशन नहीं लेना है, ठीक है। सो फोर्स, फोर्स का हम लोग क्या पढ़ लिए फिर, M L T minus two है ना, और डिस्टेंस का क्या हो जाएगा एल, तो मिला जुला करके क्या बन जाएगा ये M L L L square और ये टी माइनस टू है ना, टॉर्क, ठीक है। तो यूनिट क्या हो जाएगा, फोर्स का क्या होता है न्यूटन, डिस्टेंस का मीटर, ठीक है। देखते जाओ एकदम बहुत सिंपल है। फ्रीक्वेंसी क्या होता है पता होना चाहिए, one by time period, one by time period. तो <laughs> वन बाई टाइम पीरियड तो कुछ बचा ही नहीं है यहाँ पर, क्या है तब क्या हो जाएगा, एम कुछ नहीं है जीरो हो गया, एल कुछ नहीं जीरो हो गया, टी ऊपर चल गया, जानना चाहिए, ठीक है। तो फ्रीक्वेंसी का यदि यूनिट बात करते हैं तो हर्ट्ज होता है, हर्ट्ज। मोमेंट ऑफ इनर्शिया का फॉर्मूला फिर आता है, इसमें क्या होता है मास इंटू, इसमें एक फॉर्मूला आएगा रेडियस ऑफ गायरेशन। तो गायरेशन, ये रेडियस ऑफ गायरेशन लेंथ ही है, ज़्यादा कुछ इसमें टेंशन नहीं लेना है। रेडियस ऑफ गायरेशन का होल स्क्वायर, मतलब moment of inertia is equal to mass into radius of gyration का स्क्वायर। तो देखो छोटा छोटा चीज़ है, मैं बार बोल रहा हूँ ना बात एकदम छोटा सिंपल जानूंगा। मास तो मास का एम हो गया, रेडियस कुछ नहीं एल स्क्वायर हो गया, और टाइम कुछ नहीं जीरो हो गया, तो बस यूनिट हो गया M L square T zero. देखो मैं कह रहा हूँ ना कि एक बार यदि बेसिक पकड़ लोगे तो तुम्हारा कुछ भी नहीं होगा, सिंपल सा होगा। अब यूनिट की बात करेंगे तो मास का क्या होता है, केजी होता है। मास का क्या होता है, केजी होता है। रेडियस, रेडियस केजी का मीटर स्क्वायर है ना। तो देखो dimensional formula बहुत ईजी है, बहुत ही ईजी है। इसके बाद मैं इसका एप्लीकेशन यूज को समझाऊंगा। तो देखो इसको फटाफट इसको नोट कर लो, फटाफट इसको स्क्रीनशॉट लो फटाफट। देखो अब कुछ इलेक्ट्रिसिटी का जो हम लोग पढ़े थे ना, चार्ज, रेजिस्टेंस, वोल्टेज, करंट, तो उस सब का कुछ dimensional formula को भी हम लोग निकाल लेते हैं, ठीक है। जो टेंथ क्लास में तुम लोग पढ़ा था ना पहला चैप्टर को इलेक्ट्रिसिटी वाला, तो उसी में से तुम लोग को देखो कुछ यूनिट तो तुम लोग को पता था कि चार्ज का कूलम होता है, करंट का एम्पियर होता है, पोटेंशियल का वोल्ट होता है, रेजिस्टेंस का ओम होता है, लेकिन dimensional formula नहीं पढ़ा था। तो, तो dimensional formula भी तुम लोग को सिखा ही देते हैं अच्छे से। सो इलेक्ट्रिक चार्ज देखना बच्चों, यदि तुम लोग चार्ज के बारे में पढ़ा होगा तो देखना फॉर्मूला तुम लोग को करंट वाला जो फॉर्मूला था ना, I is equal to Q by T, current is equal to क्या फॉर्मूला था याद करो, टेंथ क्लास में अभी अभी तो आए हो टेंथ क्लास से, I is equal to Q बटा टी है ना, तो यहाँ से क्या निकल जाएगा, Q is equal to I into T। और आई क्या है बताएं तो बेसिक यूनिट में आता है, आई क्या होता है बेसिक यूनिट में आता है, जिसको हम लोग एम्पियर से करते हैं, यूनिट होता है एम्पियर, है ना। तो देखो सिंपल हो गया ना, अब एकदम आसानी से तो कर सकते हो। अब इसको क्या जानते हो, इसका ए होता है, करंट का क्या होता है ए होता है, और टाइम का तो टी होता ही है, तो निकल गया। और चार्ज का तो सबको पता है कि कूलम है, है ना। इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का बात करते हैं, किसका, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का। तो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल के लिए हम लोग कैसे निकालेंगे, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल याद करो, याद करो फॉर्मूला पोटेंशियल का क्या था, V is equal to W by Q। तो देखो सारा चीज़ अभी यूज हो रहा है, इसीलिए जानना बहुत जरूरी है पीछे का पढ़ाई भी। तो V is equal to W by Q पढ़े थे ना, पोटेंशियल कोई चार्ज को लाने में कितना वर्क करना पड़ता है, V is equal to W। अब W देखो हम लोग अभी उधर निकाले थे ना, W is equal to क्या था, force into distance, force into distance, और फोर्स क्या था, F is equal to M A, और A क्या था, वेलोसिटी बाय टाइम, और वेलोसिटी क्या था, डिस्टेंस बाय टाइम। देखते हो ना ऐसे ऐसे लिंक हो रहा है, इसीलिए पढ़ो मन लगा करके। M L two T minus two, ठीक है। और चार्ज का देखो अभी निकाले हैं, देखो तुम लोग जो है कि अब पढ़ाई स्टार्ट कर दो, ठीक है। और मेन बात यह है कि सारा एक एक चीज़ तो तुम लोग को पढ़ाई हो ही रहा है। M L two T minus two, और देखो ये ऊपर चल जाएगा तो ए माइनस वन और टी माइनस वन, देखो ध्यान से देखो, ठीक है, कॉपी में नोट करना अच्छे से। तो यहाँ से इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का तो वोल्ट पता है सबको पता है, ठीक है। तो देख लिया हम लोगों ने इलेक्ट्रिक पोटेंशियल। और रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस के बारे में बात करेंगे तो ओम्स लॉ सीधे दिमाग में आना चाहिए कि ओम्स लॉ का फॉर्मूला से ही हम लोगों का क्या निकल जाएगा, तो निकल जाएगा तो निकाल लेते हैं ना, ठीक है। अच्छा टी यहाँ पर, अच्छा अच्छा सॉरी, यहाँ पर देखो ना टी तो माइनस क्यों कर रहे हैं, इसको यहीं पर लिख देते हैं ना, टी माइनस थ्री हो जाएगा बस, समझ में आया ना, टी टी को एक साथ लिख दिए, ठीक है। रेजिस्टेंस के बारे में देखो V is equal to I R, Ohm's law हम लोग जानते ही हैं। सो यहाँ से are is equal to निकालेंगे तो क्या होगा, we by आई, और वी का देखो ना निकाल चुके हैं, है ना, वी का हम लोग निकाल चुके हैं, क्या निकाले हैं, M L two T minus three A minus one, है ना। और फिर क्या आई है, और आई का तो पता है भाई, एम्पियर लिखेंगे सीधा सीधे, बस ये ऊपर चल जाएगा बस, M L square T minus three और ए ऊपर जाएगा तो क्या आ जाएगा, ए माइनस टू। तो लिंक है, मतलब छोटा छोटा चीज है, इसका तो ओम होता है, ठीक है। रेजिस्टिविटी याद करो, रेजिस्टिविटी का फॉर्मूला बताया था ना, कंडक्टर पे डिपेंड करता है, कंडक्टर कैसे कैसे लेंथ करंट बात, तो आर इज इक्वल टू हम लोग फॉर्मूला पढ़ा होगा रो एल बटा एरिया, है ना। तो यहाँ से हम लोग रो निकाल लो, तो रो इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, आर ए बाई एल। और आर तो अभी अभी हम लोग जो है कि रेजिस्टेंस का निकाल चुके हैं, देखो ऊपर में M L square T minus three A minus two, और ये क्या है, एरिया है, तो एरिया का मतलब क्या होता है, एल स्क्वायर, और नीचे में क्या है, एल है, तो एक एल एक एल कट जाएगा, कटेगा ना, ये एल ये एल कट जाएगा और एक एल इधर से मिल जाएगा, तो M L cube T minus three A minus two, है ना। और रेजिस्टिविटी का तो सबको पता ही है कि ओम मीटर होता है। तो देखा हम लोगों ने जो है कि वन बाय वन करके यदि बोले ना basic units, fundamental unit, dimensional formula का कॉन्सेप्ट, यदि ये सब तुम लोगों को यदि पता रहता है तो आराम से तुम लोग एक एक dimensional formula को निकाल सकते हो। तो देखा dimensional formula को हम लोगों ने निकाल लिया, तरह तरह का जितना भी, इसको स्क्रीनशॉट ले लो, स्क्रीनशॉट लो फटाफट, ठीक है। अब देखो इसका कुछ हम लोग सिंपल इसके बारे में पढ़ते हैं, इसको स्क्रीनशॉट ले लो। तो dimensional formula तो हम लोग निकालना सीख गए हैं, सिंपल फॉर्मूला पता होना चाहिए, निकल जाएगा। तो dimensional formula का यदि हम लोग बात करते हैं तो dimensional formula जो होगा उसका कितना टाइप से हम लोग कैटेगरी में बांट सकते हैं। तो देखो ध्यान से, different types of variables and constant. Dimensional variables समझने का कोशिश करना है ना, जैसे कि हम लोग एरिया, वॉल्यूम, वेलोसिटी, ये सब का जो बात करते हैं ना, तो इसका क्या है, डायमेंशन है। और डायमेंशन के बाद यदि बात करते हैं, लेकिन ये कोई कांस्टेंट नहीं है, एरिया, वॉल्यूम ये सब कभी कांस्टेंट नहीं, ये सब तो वेरी करते रहता है ना, सबका अलग अलग एरिया, सबका अलग अलग वॉल्यूम। तो ये क्या है, डायमेंशनल देख सकते हो, इसको बोलते हैं डायमेंशनल वेरिएबल्स। मतलब ये कांस्टेंट नहीं है, ये वेरिएबल है जिसका डायमेंशन भी है लेकिन वो कांस्टेंट नहीं होगा। नॉन डायमेंशनल वेरिएबल, ध्यान से समझना, नॉन डायमेंशनल वेरिएबल्स मतलब द क्वांटिटीज लाइक एंगल, स्पेसिफिक, देखो ध्यान से जैसे बताता हूँ। Non dimensional variables, the quantities like angle, specific gravity, strain, पढ़ोगे इस सब के बारे में, डिटेल पढ़ोगे तो इसमें क्या होता है, इसमें ना ही तुम्हारा neither possess dimension nor they have a constant value, ना ही उसका कोई dimensional formula होगा, ना ही उसका कुछ तुम्हारा कांस्टेंट वैल्यू होगा। मतलब ना तो dimensional formula होगा ना ही कांस्टेंट होगा, उसमें कुछ नहीं होगा, इसीलिए उसको बोलते हैं non dimensional variable. Dimensional constant, ध्यान देना, जैसे ग्रेविटेशनल कांस्टेंट हम लोग अभी भी बात की ना कि ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, तो जी का वैल्यू निकालना, जी का क्या हुआ, dimensional formula निकला, लेकिन जी क्या है, कांस्टेंट है, उसका dimensional formula है लेकिन वह कांस्टेंट है, इसीलिए उसको बोलेंगे डायमेंशनल कांस्टेंट, ठीक है। नॉन डायमेंशनल कांस्टेंट, अब जिसमें वन टू थ्री कुछ भी number, trigonometric ratio, pi, ई का वैल्यू, तो वो सब क्या है, उसमें कुछ नहीं है, उसमें सिंपल नॉन डायमेंशनल कांस्टेंट है, वो सिंपल कांस्टेंट क्वांटिटीज होती है। तो dimensional variable, non dimensional variable, dimensional constant और नॉन डायमेंशनल कांस्टेंट, एक बार पढ़ोगे समझ में आ जाएगा, ठीक है। अब आते हैं कि जो dimensional formula जो हम लोग अभी अभी निकालना समझ गए हैं, dimensional formula के बारे में हम लोग समझें तो उसका यूजेज क्या होता है, उसका कहाँ एप्लीकेबल होगा, हम लोग उसका यूज क्या करेंगे। dimensional formula से तीन यूज बताएंगे अभी तुम लोग को, dimensional formula का तीन यूज बताने वाले हैं। तो देखो ध्यान से, यूजेज ऑफ डायमेंशनल इक्वेशंस, जो हम लोग इक्वेशन निकालते हैं, to check the correctness of a physical equation. जैसे हम लोग अभी physics में पढ़ेंगे ना, kinetic energy is equal to half M V square, potential M G H, तो उसका करेक्टनेस मतलब L H S is equal to R H S को देखेंगे डायमेंशनली दोनों बराबर हो रहा है कि नहीं। हम लोग नेक्स्ट क्लास में सब डिस्कस करेंगे बहुत अच्छे से, one by one, don't take tension. To derive the relation between different physical quantities involved in a physical phenomena, है ना। अब तुम लोग को पता, तुम लोग को पता चल जाएगा, जैसे हम लोग पेंडुलम है, पेंडुलम किस पे डिपेंड करेगा, टाइम पीरियड, उसका किस चीज़ पे डिपेंड करेगा, लेंथ पे डिपेंड करेगा, मास पे डिपेंड करेगा, तो तुम लोग को सारा फिजिकल क्वांटिटी पता चल जाएगा। तो बोले कि बताइए कि इसका फॉर्मूला क्या होगा, तो हम लोग डिराइव करने सीखेंगे, ये भी नेक्स्ट क्लास में। Third number, to change from one system of units to another. हम लोग इसमें सिस्टम, यूनिट का जो सिस्टम होता है उसको भी चेंज करना सीखेंगे। तो देखा हम लोग तीन यूजेज पढ़ेंगे और तीनों का वन बाय वन करके मैं क्लासेस लूंगा नेक्स्ट क्लास में, और देखना एकदम आसानी से, एकदम जैसे अभी तुम लोगों को ये क्लास समझ में आ गया, उसी तरह नेक्स्ट क्लास भी बहुत ही अच्छा होगा बच्चों। तो आराम से जो है कि रिलैक्स मोड में पढ़ो इलेवेंथ क्लास को। physics स्टार्ट हो ही गया, मैं बार बार कह रहा हूँ। तो ओके बच्चों, तो आज जो है कि इसको स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लिया। अब देखो वन बाय वन करके नोट्स बनाओ, सिस्टमेटिक ढंग से पढ़ना शुरू करो। और यदि तुम लोग फर्स्ट बार कोई भी यदि इस चैनल को देख रहे हो तो सब्सक्राइब करो, अपने फ्रेंड को बताओ, और उसके बाद यदि क्लासेस अच्छी लग रही है कमेंट करो, शेयर करो। सो ओके बच्चों, आज के लिए इतना ही रखते हैं। Take care.